हेलो, नमस्ते। और जो आपके साथ आज मैं शेयर कर रही हूँ वो है सेमी सनफ्लावर की पेंटिंग है, हाफ़ है, हाफ़ मंडला ड्रॉ करूँगी। तो इस बार मैं जितने भी शेयर कर रही हूँ सारे डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल के फ्लावर पेंटिंग है। कई लोगों को फ्लावर पेंटिंग करना काफ़ी मज़ेदार लगता है और होम डेकोर के लिए भी अच्छा लगता है। तो मैंने इसमें जो भी बनाया हुआ है वो सारे के सारे फ्लावर पैटर्न है, बस कलर डिफरेंट डिफरेंट यूज़ किया है। जैसे इसकी बात करूँ तो इसमें मैंने पर्ल कलर का यूज़ किया है। पर्ल कलर इसलिए कि मुझे थोड़ा सा इसे शाइनी करना था, वॉल पे लगाना था। तो वॉल डेकोर वाला ट्यूटोरियल बहुत जल्दी शेयर करने वाली हूँ आपको। और ये जो सेकंड वाला है ये भी सनफ्लावर का ही पेंटिंग है, बट इसके साथ थोड़ा सा मैं डिफरेंट कर रही हूँ। मैंने एक्रिलिक कलर का यूज़ किया है। एक्रिलिक कलर से पहले बैकग्राउंड को कलर कर दिया है, उसके बाद ब्रश की हेल्प से या कुछ भी ऐसी चीज़ जिसकी हेल्प से आप हल्का हल्का सा रंग बिखेर सकें वो कर लें तो थोड़ा सा वो अच्छा लगता है, जैसे टिमटिमाता हुआ तारा, उस तरीके की स्टाइल आ जाएगी। आफ्टर डैट इसमें भी मैंने pearl colour, acrylic colour normal वाला और पर्ल कलर दोनों यूज़ किया। तो पर्ल कलर इसलिए थोड़ा सा मुझे शाइन देना था दिस टाइम भी। देखने के बाद ये भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, बहुत इजी पैटर्न है। इस तरीके से आप आराम से बना सकते हैं, कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होने वाली है, बच्चे भी आसानी से बना सकते हैं। ये वाला पैटर्न बहुत ही थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, मैंने पहले से डिज़ाइन ट्रेस कर ली थी। मैं इसके साथ कुछ और भी करना चाह रही थी, बट मैंने सोचा कि मैं पहले सिंपल सा सबके साथ शेयर करती हूँ ताकि हर कोई बना ले, क्योंकि नॉर्मली ये पैट पैटर्न मैं फैब्रिक कलर पे बनाती, फैब्रिक पे फैब्रिक पे बनाती हूँ, ताकि जैसे पिलो कवर हो गया या बेडशीट हो गया तो थोड़ा सा वो देखने में अच्छी लगती है। आ, तो मैंने दिस टाइम ये सोचा कि पहले मैं इसे ईज़िली आपको पेपर पे बना के बताऊँ। जैसे ये जो पेपर है ये ए फाइव साइज़ का है और इस पे जो प्रिंट है उसको मैंने एक्रेलिक कलर का ही हेल्प लिया है। जो रेड वाला फ्लावर है उस पर सिर्फ और सिर्फ मैंने पर्ल कलर का यूज़ किया था और सारा मैंने नॉर्मल एक्रेलिक कलर का। ये पैटर्न भी थोड़ा सा डिफरेंस है, ये भी मैंने फैब्रिक के लिए ही यूज़ किया था, तो मैंने सोचा इसे पेपर पे करके दिखाती हूँ। कई लोगों को इंटरेस्ट होता है कि जो भी कुशन कवर है, पिलो कवर है, उसे खुद से पेंट करके अपने घर को सजाएं, तो ये सब उनके लिए पैटर्न्स हैं। बहुत इजी इजी से पैटर्न्स हैं। आप एक सेंटर में बना लीजिए पिलो में और छोटे-छोटे से डिज़ाइन आसपास बना लीजिए, सेंटर पे टेबल क्लॉथ के सेंटर पे बना लीजिए, यानी ईज़िली बन जाने वाले हैं। आप देख ही रहे होंगे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। इस तरह के बहुत सारे पैटर्न्स मैं कोशिश करती हूँ आप लोगों के साथ शेयर करूँ ताकि लोग ईज़िली बना सकें उसको। बहुत ही मज़ेदार लगता है जब आप ये चीज़ें करते हैं ना। और ये वाला pattern one of my favourite है। इस पर आप देख रहे होंगे मैंने थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर लिया है, वाटर कलर शीट है इस वजह से।
उसके बाद मैंने वाटर कलर जिस तरीके से ब्रश की हेल्प से आपको थोड़ा थोड़ा सा बहुत इजी सा पैटर्न है, बहुत फुल अगर आप चाहते हैं ना तो मुझे बताइए कि मैं फुल में भी आपको बताऊंगी। कोई भी जिसे नहीं भी आता है ना वो भी ईज़िली वाटर कलर पेंटिंग कर लेगा। उसके बाद ये वाला जो ड्रॉ किया है फ्लावर ब्रश की हेल्प से आपको आराम से कोई डिज़ाइन बनाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने प्लेन पेपर पे आप देख ही रहोगे, मैंने प्लेन पेपर पे ऐसे डिज़ाइन बना ली है। आपको कोई पैटर्न ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, आसानी से आप इस पैटर्न को बना सकते हैं। और इस पर कलर का मैंने गाउची कलर का यूज़ किया है। नॉर्मली पहले वाटर कलर यूज़ किया है, उसके बाद गाउची कलर का यूज़ किया है। मैंने कोई दूसरा कलर यूज़ नहीं किया है क्योंकि गाउची कलर मेरे पास पड़े थे, वो बेचारे यूज़ ही नहीं हो रहे थे। और ये जो लास्ट वाला पैटर्न है, ये पैटर्न अगर आप देख रहे होंगे तो जिसे हम लाइन आर्ट बनाते हैं ना वैसे ये मैंने अपनी किसी पिलो पे बनाया हुआ था, तो मैंने सोचा इसको भी शेयर करती हूँ। जिसे पेंटिंग करनी बिल्कुल नहीं आती, ये उन लोगों के लिए बहुत ही इजी पैटर्न है, आप आसानी से इसको बना ले सकते हैं। ये वाला और इससे पहले वाला दोनों पैटर्न बहुत ही इजी हैं। आपको नहीं आती है तब भी आप करके अपनी कोई भी चीज़ को डेकोरेटिव पीस में बदल सकते हैं और बनने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। So I hope you like this video और आपको मज़ा आया होगा। Thank you for watching this.